परिचय आंकड़ा क्या है? ऐसे तत्यों या सूचनाओं का समुच्य जिनसे निशकर्ष प्राप्त किया जा सकता हो आंकड़ा कहलाता है डेटा, डेटम का बहुवचन है संख्यात्मक आंकड़ा हमें अगली कार्यवा ही है तु आंकड़ों को वर्गी कृत और विशलेशित करने में सहायता करता है आंकड़ा तत्यों का संग्रह है ऐसे आंकडे जो मूल रूप से संग्रहित नहीं किये गए हैं, लेकिन प्रकाशित या अप्रकाशित स्रोथ से प्राप्त किये गए हैं, द्वितियक आंकडे कहलाते हैं उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे आंकडों और इसके प्रकारों की पहचान करना वर्ग अंतरालों और इसके प्रकारों की पहचान करना आयत चित्र को हल करना वृत्त रेखा चित्र को हल करना प्राइक्ता को हल करना चित्र आलेक संख्यात्मक आंकणों को चित्रों या प्रतीकों का इस्तेमाल करते हुए निरूपित करना चित्रालेखन कहलाता है चित्रालेखों को पढ़ना भारी आंकणों को व्यक्त करना तो आसान है लेकिन इनके माध्यम से सही सही मान नहीं व्यक्त किया जा सकता यह एक कॉलोनी के लोगों द्वारा चुने गए खेल का चित्रात्मक निरूपन है स्तंभ आलेक स्तंभ आलेक आंकणों के आलेकिय निरूपन का एक और स्वरूप है जो स्तंभों की लंबाई के अनुसार आंकणों की मात्रा दर्शाता है यह स्तंभ ख्षैतिजिक या उर्ध्वाधर यानी अभिलंबवत हो सकते है यह स्तंभ आलेक विभिन पशुओं की आयू निरूपित करता है इस स्तंभ आलेक से हम पशुओं की आयू प्राप्त कर सकते है आंकणों की तुलना हम एक स्तंभ आलेक में आंकणों के दो समुच्चे निरूपित कर सकते है यह स्तंभ आलेक वर्ष 2006 के साथ साथ 2007 का भी औसत मासिक व्याय प्रदर्शित करता है इस प्रकार का स्तंभ आलेक उभय स्तंभ आलेक कहलाता है हम इस उभय स्तंभ आलेक का इस्तिमाल करके आंकणों के दो समुच्चे की तुलना कर सकते है बारंबारता बंटन आकणों के प्रकार कच्चे या अपरिश्कृत आकड़े कच्चे या अपरिश्कृत आकड़े प्रारंभिक प्रेक्षणों का संग्रहन होते हैं जो अविवस्थित होता है इस प्रकार की सूचना हम सर्वेक्षन के दौरान प्राप्ट करते हैं इसे दो प्रकार से वर्गी कृत किया जा सकता है एक असतत आंकडे दो सतत आंकडे असतत आंकडे इस प्रकार के आंकडे बहुत शुद्ध रूप से पूर्ण संख्याओं में मापे जा सकते हैं किसी परिवार में बच्चों की संख्या और जूतों के आमाप असतत आंकडों के उधारण है सतत आंकडे इस प्रकार के आंकणों में दो पूर्ण आंकों के मध्ध का कोई भी मान हो सकता है अर्थात इन्हें पूर्ण रूप से सही सही नहीं मापा जा सकता इनमें कुछ ना कुछ तुरुटी सदैव होगी किसी कक्षा के छात्रों का भार वो किसी नगर का तापमान सतत आकणों के उधारण है बारंबारता बंटन सारिनी निम्न आकणों को देखें यह छात्रों द्वारा एक मह में अर्जित ग्रेड के विशे में बताता है इस आकणे से हम छात्रों द्वारा अर्जित केवल एक मह की ग्रेड के विशे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं आईए निम्नानुसार सारणी बनाए यह सारणी दिये गए आकणों को सपष्ट रूप से दर्शाती है इस सारणी से हम प्रत्येक ग्रेड में छात्रों की संख्या के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं यह सारणी बारंबारता बटन सारणी के रूप में जानी जाती है दिये गए आकणों में कोई विशिष्ट प्रेक्षन जितनी बार पाया जाता है उसे उसकी बारंबारता कहा जाता है बारंबारता बटन प्रदर्शित करता है कि कोई विशिष्ट वस्तु उस समूह में कितनी बार पाई गई है वर्ग अंतरालों के इस्तिमाल वाली बारमबार्ता बंटन, सारिनी, उदहरण, एक कक्षा के 30 छात्रों द्वारा गणित के प्राप्तांक निम्न में दिये गए हैं आकणों को वर्ग अंतरालों में समूहित करने से पहले निम्न बिंदुओं पर गौर करना आवश्चक है एक, जब आप आकणों को वर्ग अंतरालों में समूहित करें तो बंटन की परास यानि रेंज सर्वाधिक महतुपूर्ण है उच्चतम वो न्यूनितम प्रेक्षणों का अंतर ग्यात करें उच्चतम मान बराबर 98 न्यूनितम मान बराबर 3 रेंज बराबर 95 दो, वर्ग अंतरालों की संख्या अत्यधिक नहीं होनी चाहिए और बहुत कम भी नहीं होनी चाहिए वर्ग अंतरालों की संख्या 5 से 20 हो सकती है तीन आपको उपरोक्त दो कारकों के आधार पर वर्ग अंतरालों की विशालता का चयन करना होगा आपको यह विशालता चुनते समय बहुत सावधानी बरतनी होगी यह इतनी विशाल नहीं होनी चाहिए कि आंकडा महत्वहीन हो जाए और इतना छोटा भी नहीं होना चाहिए कि अंतरालों की संख्या अत्यदिक हो जाए अंतराल का अनुकूलतम आमाप केवल आप ही निर्धारित कर सकते हैं एक वर्ग अंतराल के बाईयोर की संख्या वर्ग की निम्न सीमा कहलाती है और दाईयोर की संख्या वर्ग की उच्च सीमा कहलाती है तो दो सीमाओं के मध्य अंतर अंतराल की विशालता या वर्ग आमाप होता है तीन, प्रत्येक वर्ग अंतराल के मध्य का मान इसका वर्ग चिन्ह कहलाता है इसे निम्न व उच्च वर्ग सीमाओं को जोड़ कर उसके योग को दो से भाग देकर प्राप्ट किया जा सकता है उधारन के लिए मान लें कि अंतराल बीस से चालिस है अंतराल की निम्न सीमा बीस अंतराल की उच्च सीमा बराबर चालिस वर्ग चिन्ह बराबर बीस जमा चालिस भाग दो बराबर साथ भाग दो बराबर तीस सारणी में देखकर हमें निम्न सूचना प्राप्ट हो सकती है 1. 50 से कम प्राप्तांक वाले चात्रों की संख्या 2. उत्तीर्ण चात्रों की संख्या 3. 80 से अधिक प्राप्तांक वाले चात्रों की संख्या 4. हमें कक्षा के प्रदर्शन के विशे में जानकारी प्राप्त हो सकती है आकणों को वर्ग अंतरालों में वर्गी कृत करने की विधी आकणों का समूहन कहलाती है वर्ग अंतरालों के दो विभिन प्रकार वर्ग अंतरालों के विभिन दो प्रकार होते हैं एक समावेशी वर्ग अंतराल, दो अपवर्जी वर्ग अंतराल, शून्य से 19, 20 से 49, 40 से 69 और इसी तरह के अन्य वर्ग अंतराल अपवर्जी वर्ग अंतराल कहलाते हैं, क्योंकि पिछले वर्ग की उच्च सीमा और अगले वर्ग की निम्न सीमा भिन्न भिन्न है, इस प्रका का वर्ग अंतराल केवल असतत आकणों के लिए ही उपियोगी होता है। समावेशी वर्ग अंतरालों में पिछले वर्ग की उच्छ सीमा अगले वर्ग की निम्न सीमा के बराबर होती है। उधारण के लिए 0-20, 20-40, 40-60 इत्यादी। आयत चित्र आयत चित्र सतत चर के बारंबारता बटन का आलेखिय निरूपन है। आयत इस प्रकार निर्मित किये जाते हैं कि उनके आधार रेखिय पैमाने पर विभिन अंतरालों को निरूपित कर रहे हों और उनकी उचाईयां प्रतेक अंतराल में मानों की बारंबारता के समानुपाती हो बारंबारता सारणी उदहरण निम्न में बारंबारता सारणी और उससे संबंधित आयत चित्र दिया गया है जिसमें एक कार खाने के कर्मचारियों की संख्या उनके वेतन के आधार पर दर्शाई गई है समाधान, बारंबारता सारणी में कार खाने के सौकर मचारी उनकी आयस्तर के अनुसार दर्शाई गए है यदि आप उपरोक्त आयत चित्र को ध्यान से देखें तो आप पाएंगे कि एक आयत चित्र स्तंभ आलेक जैसा दिखता है लेकिन उसमें एक स्तंभ और दूसरे स्तंभ के मध्य कोई रित्त स्थान नहीं है दो आयत चित्र का एक शीर्शक है तीन एक्स अक्ष पर समुहित आकडे के वर्ग अंतराल दर्शाई गए है बंटन में जो भी दर्शाया गया है उसे नीचे लिखा भी गया है चार वाय अक्ष पर प्रत्येक वर्ग अंतराल के लिए बारंबारताएं दर्शाई गई है पाँच दोनों अक्षों पर उप्युक्त पैमाने लिए गए है छे निर्मित आयतों की उचाईया उनके वर्गों की बारंबारता के समान उपाती है वृत आलेक पाई आलेक के रूप में भी जाना जाता है उदाहरण एक एक स्कूल के छात्रों के पसंदीदा रंग निम्न सारणी में दिये गए हैं इनको वृत आलेक में निरूपित करने से पहले हमें निम्न कदम उठाने होंगे एक समश्टी अंचों को ग्याद करना दो समूहों की संख्या की गणना करना तीन ग्याद करना की प्रत्येक समूह के किस भिन में समश्टी है चार केंद्रियक कोन ग्याद करना और उसी के अनुसार आलेक बनाना हल चात्रों की कुल संख्या बराबर दो सो समूहों की संख्या बराबर पाँच लाल रंग पसंद करने वाले चात्रों का भिन 37 भाग 200 केंद्रियकोन 37 भाग 200 गुणा 360 डिगरी बराबर 66.60 हरा रंग पसंद करने वाले चात्रों का भिन 26 भाग 200 केंद्रियकोन 26 भाग 200 गुणा 360 डिगरी बराबर 46.80 नीला रंग पसंद करने वाले चात्रों का भिन बराबर 30 भाग 200 केंद्रियकोन 30 भाग 200 गुणा 360 डिगरी बराबर 54 पीला रंग पसंद करने वाले चात्रों का भिन 49 भाग 200 केंद्रिय कोण 49 भाग 200 गुणा 360 दिग्री बराबर 70.20 गुलाबी रंग पसंद करने वाले च्छात्रों का भिन बराबर 68 भाग 200 केंद्रिय कोण बराबर 68 भाग 200 गुणा 360 डिग्री बराबर 122.40 सारांच आये जो कुछ हमने सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं वे संग्रहित प्रेक्षण जो विवस्थित न किये गए हों कच्चे आंकडे कहलाते हैं किसी आंकडे में उच्चुतम प्रेक्षण और न्यूनतम प्रेक्षण के मध्य अंतर को आंकणों की रेंज कहा जाता है दिये गए आकणों में कोई प्रेक्षण जितनी बार आता है वह उसकी बारंबारता कहलाता है बारंबारता बटन वह साननी है जो दर्शाती है कि कोई वस्तु उस समूह में कितनी बार आई है जब प्रेक्षणों की संख्या अत्यधिक हो, तो आंकणों को सरल वर्ग अंतरालों में समूहित किया जाता है उच्च और निम्न वर्ग सीमा के मध्य अंतर को वर्ग आमाप कहा जाता है वर्ग अंतराल का मध्यमान वर्ग चिन्न कहलाता है वर्ग अंतराल संग्रहित आकणों के प्रकार पर निर्भर करते हुए या तो समावेशी वर्ग अंतराल हो सकते हैं या अपवर्जी वर्ग अंतराल हो सकते हैं आयत चित्र समोहित आकणों का आलेखिय निरूपन होता है। यह आधार के रूप में वर्ग अंतरालों के आयतों और उचाईयों के रूप में संबंधित बारंबारताओं से बना होता है। कोई प्रयोग वह स्थिती है जिसमें निशकर्ष निकलने की संभावना हो। निशकर्ष वह परणाम है जो किसी प्रयोग के एक ही प्रयास में प्राप्थ हो। कोई अनुवरित किसी प्रयोग का एक या अधिक निशकर्ष हैं। झाला कोई रिछा ये प्रयोग झाला कि जो ओना हो उईला